तो गाइज़ ये है bounce infinity scooty का बैटरी। बहुत भारी बैटरी है भाई। एक बार हम इसका वेट करके भी देखेंगे इसका वेट कितना है।
I got the horses in the bag, horse stock is attached.
Hello guys, welcome back to SonOfSun and आज हम लोग बात करेंगे bounce infinity के बारे में। फाइनली हम लोगों को bounce infinity scooter जो है वो डिलीवर हो गया है। डिलीवर वर्ड में यूज़ नहीं करूँगा इसलिए क्योंकि हम लोग जाके उसको लेके आए तो पिकअप किए हम लोग एक्चुअली। तो जैसे कि ओला डिलीवर कर रहे थे घर पे, लेकिन I think next slot में ये लोग कर सकते हैं, I don't know, but जो फर्स्ट स्लॉट में जो ये लोग स्कूटी प्रोवाइड किए ये हम लोग जाके लाए। तो ये जो bounce infinity scooty है ये हम लोग लाए हैं, मतलब ये बैंगलोर का है, तो बाकी स्टेट का मुझे पता नहीं कि डिलीवर कर रहे हैं कि नहीं, लेकिन बैंगलोर में ये आपको खुद जाके लाना पड़ रहा है। तो ये है bounce infinity electric scooter. अब बात करते हैं कि कैसे स्टेप स्टार्ट हुआ और कैसे आखिर तक हम लोगों को infinity scooter मिला है। तो जनवरी में हम लोग बुक किए थे फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ पे bounce infinity scooter के साइट पे जाके। तो bounce infinity लिखिएगा, आपको गूगल में आ जाएगा लिंक, उस पे जाके आप बुक कर सकते हो। तो उसमें जान में बुक किए थे। फेब में हम लोगों को टेस्ट राइड के लिए बोला गया था और फेब मार्च में हम लोग पाँच हज़ार रुपये दे के बुक किए थे। अप्रैल में हम लोग डॉक्यूमेंटेशन किए, मतलब डॉक्यूमेंट्स वगैरह सबमिट किए और मई में हम लोगों को स्कूटी मिल चुका है, मतलब दो तीन दिन पहले ही मिला है हम लोगों को। मैं सोचा था एक्चुअली इसका वीडियो मैं बाहर अच्छी तरह से बनाऊंगा, लेकिन बारिश हो रहा है या कोई भी कुछ ना कुछ प्रॉब्लम चल रहा है दो तीन दिन से, तो नहीं कर पा रहा हूँ। तो सोचा कि आखिर कहीं ना कहीं पे वीडियो बनाता ही हूँ। तो ये अभी देख सकते हो नीचे थोड़ा लगा हुआ है क्योंकि बारिश हो रहा था बाहर, तो थोड़ा बहुत चला है तो ये थोड़ा लगा हुआ है मिट्टी वगैरह। लेकिन अगर स्कूटी के बारे में बात करते हैं तो कुछ चीज़ें हैं जो आप लोगों को जानना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप बुक ऑलरेडी कर चुके हो तो फर्स्ट थिंग फर्स्ट, अगर आप फोर नाइन्टी नाइन या फाइव थाउजेंड जो भी पेमेंट दे के आप बुक कर रहे हो या जो भी पेमेंट आप कर रहे हो वो रिफ़ंड हो जाएगा। वो बाउंट इन bounce infinity के साइड में जाके आप रिक्वेस्ट कर सकते हो रिफ़ंड के लिए और रिफ़ंड हो जाएगा। तो अगर आप बुक कर चुके हो और आपको बाद में फील हो रहा है कि नहीं लेना है या आपको लेने का मन है लेकिन आप श्योर नहीं हो बुक करो कि नहीं, तो आप एटलीस्ट फोर नाइन्टी नाइन दे के ये स्लॉट बुक कर सकते हो क्योंकि रिफ़ंड मिल जाएगा। और दूसरी बात ये है कि अभी का जो अप्रैल का स्लॉट था वो कंप्लीट हो चुका है, तो अप्रैल में आपको मिलने वाला नहीं है अगर अभी तक आप, आपने बुक नहीं किया। तो नेक्स्ट जो स्लॉट होगा वो आपका जून से होगा। तो फर्स्ट स्लॉट में हम लोगों को लकीली मिल चुका है। तो कुछ चीज़ें ध्यान रखना है आपको, जैसे कि स्पीड, range और ब्रेक और और भी बहुत कुछ है। तो आइए जानते हैं इसमें। तो पहली बात यह है कि इसका जो सीट है थोड़ा बहुत ही कंफर्टेबल है, ये बहुत ही कंफर्टेबल सीट है, लेकिन पीछे का पीछे जो है वो थोड़ा सा ऊंचा है। नॉर्मली क्या होता है बाकी स्कूटी में हाइट इतना सा रहता है, ऐसे देखेंगे तो इतना सा रहता है, लेकिन ये थोड़ा सा मुझे ऊंचा लगा, ये ये सीट का जो पोजीशनिंग है। दूसरी बात ये है कि अच्छा अच्छी बात जो लगा मुझे एक चीज़ है, ये वाला जो फुट रखने का जो आपका ये स्टैंड है ये बहुत यूनिक है। आप बैठे बैठे इसको बस प्रेस करो, ये आराम से बस प्रेस करो, ये आराम से खुल जाएगा। अगर लगाना है तो आराम से प्रेस करो, यहाँ पे एक साउंड आएगा, साउंड आने के बाद आराम से लग जाता है। जो चीज़ ध्यान रखने वाली बात है कि range एंड ऑल, जो कंपनी क्लेम करता है कि 85 किलोमीटर फुल, फुल चार्ज पे मतलब एक बार में प्रोवाइड किया जाता है, आई डोंट थिंक सो, क्योंकि मैंने फुल चार्ज करके जब मैंने स्टार्ट किया तो इको मोड में 70 किलोमीटर दिखा रहा था एंड स्पोर्ट्स मोड में 55 किलोमीटर। तो स्पोर्ट्स पावर मोड, सॉरी, कुछ कुछ स्कूटी में स्पोर्ट्स मोड है, तो इसमें power mode and eco mode and drag mode है। तो drag mode in the sense आप पीछे सॉरी अगर आपको टायर पंचर हो गया, आपको धीरे धीरे ड्रैग करके लेके जाना है तो स्कूटी अपने आप आराम से चलते जाएगा, आपको धक्का देना नहीं पड़ेगा। इको मोड है जो आपका स्पीड एक लिमिट तक सेट हो जाएगा, थर्टी एट थर्टी नाइन तक सेट हो जाता है, इसके ऊपर आपका स्कूटी जाएगा नहीं, तो उसमें आपको फुल चार्ज पे सेवेंटी किलोमीटर चलेगा। और जो पावर मोड है उसमें कंपनी क्लेम करती है सिक्सटी फाइव, बट मुझे लगता है कि सिक्सटी, सिक्सटी टू तक ही जाता है, इसके ज़्यादा नहीं। तो उस स्पीड पे अगर आप जाओगे तो आपको आ, मतलब पावर मोड पे चलाओगे तो 55 किलोमीटर फुल चार्ज पे चलेगा। तो आपको ये देखना है कि आप कितना एक चार्ज पे कितना चलाओगे, तो ये चीज़ दिखना पड़ेगा आपको, उस हिसाब से कैलकुलेट कीजिएगा। अगर सिटी के अंदर हो तो बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर आप सिटी के बाहर रहते हो और प्लान कर रहे हो तो उस हिसाब से आप अकॉर्डिंगली आप प्लान कीजिएगा कितना आप चलाओगे एंड ऑल, क्योंकि after that range you have to charge again. तो इनिशियली जो चार्जर दिया जाता, दिया जाता है वो मैं आप फिर से दिखाऊंगा कि वो कैरी नहीं कर सकते, थोड़ा बड़ा चार्जर है। जो कंपनी कमिटमेंट दिया है कि दो तीन महीने के बाद आ, आपको जो नॉर्मल चार्जर होता है जो आप कैरी कर सकते हो, छोटा वाला चार्जर, वो दिया जाएगा। तो अभी वो वाला चार्जर नहीं दिया, वो लोग चेंज कर देंगे, उसके लिए कोई एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं है। अभी फर्स्ट लॉट के लिए ये वाला बड़ा वाला चार्जर दिया है, वो मैं आपको दिखाऊंगा, चार्जिंग कैसे करते हैं वो भी दिखाऊंगा। तो बात करते हैं और एक चीज़ के बारे में, जैसे हेडलाइट। हेडलाइट मुझे उतना अच्छा नहीं लगा क्योंकि लाइट बहुत ही कम आ रहा था उसमें से।
अगेन अगर सिटी में हो तो लाइट का इतना ज़रूरत नहीं है, क्योंकि शहरों में बहुत सारा <laughs> लाइट होता है तो उतना आपको फील नहीं होगा। आप अगर अंधेरे में चलाओगे तो आपको मालूम चलेगा कितना लाइट चाहिए एंड ऑल। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, हम लोग ये पूरा फीचर्स बेनिफिट्स सारी चीज़ के बारे में हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। क्या क्या है, क्या फैसिलिटी है, क्योंकि सारे चीज़ के बारे में बात करूँगा तो मेरे को आपको अच्छी तरह से दिखाना पड़ेगा। और इसके लिए मेरे को अच्छा वेदर चाहिए, बाहर जाके जैसे वीडियो बना सकूँ। बारिश वगैरह हो रहा है तो नहीं बना पाऊँगा। नेक्स्ट वीडियो पे मैं पूरा अच्छी डिटेल्स पे आपको कवर करूँगा। तो bounce infinity के बारे में कोई भी आपको क्वेश्चन है, कैसे बुक करना है, क्या करना है, वो आप नीचे कमेंट बॉक्स में डालिएगा, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई करूँगा कि क्या क्या इसमें है। और कुछ जैसे कि electric scooty में range का भी बात होता है ज़्यादातर, कितना range देता है। अभी तक मैंने दो तीन दिन ही हुआ है, दो तीन दिन ही हुआ है मेरे को मिलके, तो एक दो महीने के बाद पता चलेगा कि बिजली कितना you know कितना यूनिट लेता है, तो उस हिसाब से हम लोग प्लान कर सकते हैं कितने यूनिट कंज्यूम होता है। तो ये हम लोग एक दो महीने बाद बात करेंगे। और भी कुछ क्वेश्चन है आपको, आप मुझे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में डालिएगा। मैं आपको बैटरी और चार्जिंग जो है वो दोनों दिखा देता हूँ, इनिशियली कैसा मिलता है और बैटरी आप कैसे रिमूव कर सकते हो, बाकी चीज़ आपको दिखा देता हूँ। और एक क्वेश्चन जो बहुत सारे लोगों के माइंड में आ सकता है electric scooter के बारे में कि do I need driving licence for this scooter, या ऑब्वियसली आपको इस स्कूटर के लिए ड्राइविंग लाइसेंस चाहिए, क्योंकि 25 किलोमीटर के ऊपर अगर स्पीड जाता है तो उसके लिए ड्राइविंग लाइसेंस चाहिए होता है। तो कोई भी स्कूटी हो जो अगर इसका range 25 तक सेट कर दिया जाए, पेट्रोल में तो नहीं होता है, electric scooty में ऑप्शन है, तो कुछ स्कूटी ऐसा है जिसमें उस range तक सेट किया जाता है तो उस लिए ड्राइविंग लाइसेंस नहीं चाहिए। बट ये आपको सिक्सटी सिक्सटी फाइव तक लेके जाता है स्पीड, तो इसलिए आपको ऑब्वियसली ड्राइविंग लाइसेंस चाहिए। फाइनेंस वगैरह सब कुछ आपको मिल जाएगा, आप कंपनी से देख लीजिएगा कि कब क्या क्या ऑप्शन है, और बाकी सारे चीज़ आपको कंपनी साइट में मिल जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ये था bounce infinity scooty. और एक चीज़ आपको बता दूं कि जैसे कि हम लोग ओला, ather ये सब में थोड़ा रिसर्च अगर आप कर चुके हैं तो आपको माइंड में ये भी आ सकता है कि डिस्प्ले में आपको क्या क्या ऑप्शन मिलेगा एंड ऑल। तो आपको मैप बगैर जो रहता है जीपीएस ये सब नहीं रहता है डिस्प्ले में, तो इसका भी आप एक्सपेक्टेशन मत रखिएगा। ओला ather का ऑब्वियसली इससे प्राइस थोड़ा ज़्यादा है। और और एक चीज़ है, इसका ऐप भी है जो अभी तक प्रॉपरली ये लोग स्टार्ट नहीं किए, तो धीरे धीरे इसमें अपडेट आते जाएंगे, तो इसलिए मैं आपको एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा हूँ कि एप्लीकेशन में क्या क्या है। बट बहुत सारे फीचर्स आने वाला है कि मोबाइल लाइक मोबाइल से कैसे आप स्कूटी को ऑफ ऑन कर सकते हो, या एक सर्कल पे सेफ्टी के लिए रहता है कि इस सर्कल के बाहर अगर चला जाए तो ऑफ हो जाए या कोई साउंड आए, ऐसा बहुत सारे फीचर्स है जो आने वाला है, जो हम लोग डिलीवरी लेने मतलब पिकअप करने गए थे तब हम लोग को बहुत अच्छी तरह से एक्सप्लेन किया गया है कि क्या करना है क्या नहीं करना है। अगर आप ले चुके हो ऑलरेडी, अगर कुछ डाउट है तो आप कमेंट करके पूछिएगा, मैं आपका डाउट क्लियर कर दूंगा। और पूरा फीचर्स देखने के लिए नेक्स्ट वीडियो के लिए इंतज़ार करिए। Till then bye bye, take care. तो गाइज़ ये है फ़िलहाल के लिए जो हम लोगों को चार्जर दिया गया है। तो ये है अभी का चार्जर बहुत ही भारी है और आप कैरी भी नहीं कर सकते स्कूटी के साथ। लेकिन एज bounce प्रॉमिस्ड के एक दो महीने के अंदर ये लोग जो परमानेंट चार्जर है इसका तो वो लोग प्रोवाइड किए कर देंगे। मुझे लगता है कि ये लोग चाह रहे थे कि जब बुकिंग हो ही गया है तो थोड़ा जल्दी फर्स्ट स्लॉट पे लोगों को स्कूटी दिया जाए, तो इस चक्कर में शायद अवेलेबिलिटी नहीं होगा चार्जर का, तो जो भी था उन लोगों के पास तो ये सबको प्रोवाइड किए है। तो एक दो महीने में मिल जाएगा होपफुली जो कमिट किए है। तो ये है चार्जर, इसके लिए आपको फिफ्टीन एम का ये चाहिए, आ, कोई भी सॉकेट चाहिए तो, और एक्सटर्नल कुछ चीज़ से आप कर सकते हो। तो ये है आपका चार्जर, और इधर से आपको चार्जर करना है, चार्ज करना है इससे। तो आपको बैटरी भी दिखाता हूँ बैटरी कैसा है। को खोलने के लिए आपको बस इधर से, जैसे कि बहुत सारी स्कूटी में ऑप्शन रहता है, तो इधर से आप कर सकते हो। इधर से आपको थोड़ा भारी है। तो गाइज़ ये है bounce infinity scooty का बैटरी, बहुत भारी बैटरी है भाई। एक बार हम इसका वेट करके भी देखेंगे इसका वेट कितना है। तो एक्चुअली मैंने चेक नहीं किया इसका वेट कितना है, तो वीडियो बनाते बनाते दिमाग में आया तो थोड़ा चेक कर लेते हैं कितना है उसका वेट। सो ट्वेल्व किलो, ट्वेल्व पॉइंट ट्वेंटी, मतलब बारह किलो ही मान लीजिए, बारह किलो का है आ, बैटरी। तो आ, उतना हैवी भी नहीं है, लेकिन आ, अगर कोई ऐसे लोग जो इतना ज़्यादा भारी नहीं उठा सकते तो उनके लिए ऑप्शन है कि डायरेक्टली आप इसके अंदर बैटरी रख के भी चार्ज कर सकते हो। तो इसके लिए भी ऑप्शन है, आपका केबल वगैरह है वो डायरेक्टली इधर अंदर लगा के कर सकते हो चार्ज। आपको अगर कंफर्टेबल है तो आप घर के अंदर ला के भी चार्ज कर सकते हो, दोनों ऑप्शन है। बस दो चीज़ ध्यान रखिएगा कि जब आप बैटरी निकाल के चार्ज कर रहे हो तो आसपास कोई कागज़ या आपका पेपर, कोई क्लॉथ, पानी ये सब ना हो। कोई भी battery, not only Infinity scooter का, कोई भी दूसरे बैटरी आप कर रहे हो तो वो चीज़ ध्यान पे रखिएगा।